नमस्ते दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का PW OnlyIAS पर, जहां हम लोग देख रहे हैं हिंदी साहित्य के उस पेपर डिस्कशन को जो इस वर्ष 29 सितंबर को यूपीएससी मुख्य परीक्षा में आपसे पूछा गया। देखिए, बार-बार एक ही चीज़ दोहराई जाती है कि हिंदी रुचिकर है, सहज है, संक्षिप्त है, इसलिए इसके प्रश्न जो हैं वो बहुत सीमित दायरे से आते हैं, बार-बार घुमा फिरा के पूछे जाते हैं। ये सारी बातें तो सही हैं, परंतु कुल मिलाकर के काम तो एक ही करना है कि इन प्रश्नों को लिखना है। कहाँ से पूछे गए, कई बार घुमा फिरा के पूछ लिए जाते हैं। दोस्तों, अगर इन प्रश्नों की बात करें तो जो लोग लाइव क्लास से जुड़े हुए हो, रेगुलर क्लास से जुड़े हुए हो, आप एक बात के लिए अक्सर धन्यवाद देते हो कि हमारे अरविंद मिश्रा सर अक्सर सभी प्रश्नों को लिखा देते हैं हर बैच में, जिससे समस्या खत्म हो जाती है। लेकिन उसके साथ एक समस्या ये है, प्रश्न शिक्षक लिखा दे तो कई बार प्रश्न घुमा फिरा के पूछ दिए जाते हैं। इसका अर्थ उत्तर आपके पास है, प्रश्न का बदला हुआ रूप आपके पास नहीं है। जैसे फर्ज कीजिए कि इस साल का एक प्रश्न है आल्हा गायन की भाषा। जब मैं आपको बताऊंगा ये कैसा प्रश्न है तो आप यकीन मानिए हंसेंगे। इसे आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं। अगर आप परमाल रासो को जानते हैं, रासो परंपरा को जानते हैं, आदिकालीन साहित्य को जानते हैं, उसकी शैलियों को जानते हैं, उसमें भाषा के स्वरूप को जानते हैं, तो ये प्रश्न आपसे बिल्कुल परे नहीं है, आपके रेंज का है, आप बहुत बढ़िया लिख पाएंगे। लेकिन इन प्रश्नों को समझना है। ऐसे ही जैसे अवधी भाषा की अखिल भारतीय लोकप्रियता के कारणों पर चर्चा कीजिए, तो आप सोचेंगे अवधी भाषा अखिल भारतीय रूप में प्रसारित कैसे हुई। लेकिन अगर आपने राम काव्य धारा और तुलसी की रचना रामचरितमानस को ढंग से पढ़ रखा है, या फिर मलिक मोहम्मद जायसी और उनकी रचना पद्मावत को पढ़ रखा है, तो इस प्रश्न को लिखना बहुत आसान हो जाएगा। ऐसे ही कुछ प्रश्न हैं जिनको हम समझ नहीं पाते कि पूछा क्या है। हिंदी का तत्सम संदर्भित मानकीकरण, हिंदी का मानकीकरण आप लोग पढ़ें, तत्सम संदर्भित मानकीकरण बहुत आसान है।
आज जो पारिभाषिक शब्दावलियां हैं उनमें हिंदी के जितने पारिभाषिक शब्द हैं, इनफैक्ट पारिभाषिक शब्द भी तत्सम शब्द है। संस्कृत के शब्दों का ज्यादातर मानकीकरण किया गया। आहरण जैसे शब्द का, निर्गत किया जाना जैसे शब्द का, परिमार्जन जैसे शब्द का, ऐसे ही आप पत्र लेखन या पत्र प्रारूप से जुड़े या कार्यालयीय भाषा से जुड़े शब्दों का प्रयोग करते हैं, सब तत्सम शब्द हैं। जैसे परिपत्र, जैसे अधिसूचना, जैसे पृष्ठांकन, ये जितने शब्द हैं ये सब तत्समनिष्ठ शब्द हैं। बड़ा सीधा सा प्रश्न है, शब्दों का मानकीकरण, पारिभाषिक शब्दावली, लेकिन थोड़ा घुमा दिया इसीलिए हम लोग चक्कर खा गए। तो आइए दोस्तों, इनको लिखने का तरीका देखते हैं हम लोग कि कुछ तो बड़े सीधे प्रश्न हैं, उनको कैसे लिख सकते हैं, और कुछ घुमाए फिराए गए लेकिन प्रश्न वही है। तो पहले से शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है टिप्पणी के तौर पर, और ये जो प्रश्न पत्र हम लोग देख रहे हैं वो फर्स्ट पेपर है। फर्स्ट पेपर के विषय में थोड़ा आपको बता दूं तो फिर प्रश्नों को लेकर के आगे बढ़ूं। ये प्रथम पत्र है, फर्स्ट पेपर है हमारा, और फर्स्ट पेपर के कुल दो पार्ट हैं। एक भाषा विज्ञान है और एक साहित्य का इतिहास है। दोस्तों कितनी अच्छी बात है कि कुल आठ प्रश्न दिए जाते हैं। यहाँ देखिए, कुल आठ प्रश्न हैं, लेकिन इन आठ प्रश्नों में कुल पांच प्रश्नों को लिखना है। प्रश्न संख्या एक और प्रश्न संख्या पांच अनिवार्य है, और ये ना सिर्फ फर्स्ट पेपर में बल्कि सेकंड पेपर में भी आपको यही करना है। दोस्तों अब अगर बात करें हम फर्स्ट पेपर के प्रश्नों की, तो इन दो खंडों से प्रश्न पूछे गए हैं या यहीं से पूछे जाते हैं, भाषा विज्ञान और साहित्य इतिहास। तो जब पहले प्रश्न की बात करें तो पहला प्रश्न टिप्पणी का प्रश्न होता है दोस्तों, और टिप्पणी में कुल पांच प्रश्न पूछे जाते हैं जो दस-दस अंक के हैं। लेकिन इनको लिखने का तरीका बड़े प्रश्नों से अलग नहीं होता है। इन प्रश्नों में भी आपको भूमिका की आवश्यकता पड़ती है, मुख्य भाग की आवश्यकता पड़ती है, निष्कर्ष की आवश्यकता पड़ती है।
तो यदि हम टिप्पणी के पहले प्रश्न के पांचों मुद्दों को देखें तो देखिए कितने सिंपल प्रश्न हैं। अपभ्रंश अवहट्ट पर तुलनात्मक चर्चा, सिंपल सीधा। खड़ी बोली की व्याकरणिक विशेषताएं एकदम सीधा। हिंदी का तत्सम संदर्भित मानकीकरण थोड़ा घुमा दिया है। राष्ट्रभाषा की अवधारणा और हिंदी पढ़े खूब हैं आप, इसको लिखने का तरीका होना चाहिए। आल्हा गायन की भाषा, आप खूब अच्छी तरह इस प्रश्न को जानते हैं, बस घुमाया गया है। तो आइए शुरू करें, इनको कैसे डील करें। जो पहला प्रश्न है टिप्पणी का प्रश्न, उसमें पहला प्रश्न यानी ए या संख्या अ, क्रम अ, अपभ्रंश एवं अवहट्ट पर तुलनात्मक चर्चा। भाषा विज्ञान के प्रश्नों को करने के लिए आपको कुछ अवधारणाओं की समझ होनी आवश्यक है। जैसे क्षतिपूर्ति दीर्घीकरण किसे कहते हैं, स्वरागम किसे कहते हैं, स्वरलोप किसे कहते हैं, स्वर विपर्यय का क्या अर्थ होता है। ऐसे ही भाषा सरलीकरण सहजीकरण का क्या मतलब होता है, परसर्ग बहुलता क्या है। आगे और कुछ चीजों को अगर आप जानने को लेकर के इच्छुक हों तो जानिए कि परसर्गों की आवश्यकता क्यों पड़ी, भाषाई विश्लिष्टता का क्या अर्थ है, विभक्तियों का कम होना, घिस जाना, पिस जाना, इसका क्या मतलब है। ये छोटी-छोटी चीजें, घोषीकरण क्या है, महाप्राण का ह परिवर्तन क्या है, व्याकरण में विशेषण का क्या अर्थ होता है, संज्ञा के रूप क्या-क्या हो सकते हैं। अगर इन चीजों को आप समझ रखे हैं तो भाषा विज्ञान के प्रश्न बहुत सहज होते हैं। कुछ तो इसमें फैक्चुअल चीजें आएंगी, कुछ अवधारणात्मक संकल्पनात्मक चीजें आएंगी जो मैथमेटिकल है। इसलिए भाषा विज्ञान को भाषा विज्ञान कहते हैं क्योंकि इसमें नंबर विज्ञान की तरह आता है। वास्तव में यह भाषा का इतिहास है जिसे हम और आप भाषा खंड या भाषा विज्ञान कहते हैं। तो अपभ्रंश और अवहट्ट पर जब तुलनात्मक चर्चा करते हैं तो क्या बताते हैं, अपभ्रंश का जन्म प्राकृत के बिगड़े रूप से हुआ या शौरसेनी प्राकृत से हुआ, जबकि अवहट्ट का जन्म अपभ्रंश के बिगड़े रूपों के समूह से हुआ।
विकृत अपभ्रंशों का समूह ही अवहट्ट है। अवहट्ट कोई एक भाषा नहीं है। इन दोनों के अलग-अलग नाम भी दिए गए, तुलनात्मक चर्चा कर रहे हैं। तो अपभ्रंश को तृतीय प्राकृत कहा गया, ये आप पढ़े हुए हैं, जबकि अवहट्ट को परवर्ती अपभ्रंश का नाम दिया गया। ऐसे ही तुलनात्मक चर्चा कर रहे हैं तो इनमें क्या समताएं हैं, क्या विषमताएं हैं, उस पर बात कीजिए। तो एक तो आप अंतर या विषमता के तत्व बता रहे हैं, जैसे कि आपने बताया कि अपभ्रंश की काल सीमा 500 ईस्वी से 1000 ईस्वी तक के बीच रही है, जबकि अवहट्ट की काल सीमा 1000 से 1400 ईस्वी तक के बीच रही है। भाषाविदों ने माना, जैसे कि महर्षि पतंजलि, महर्षि पाणिनि, आचार्य पाणिनि जैसे विद्वानों ने कहा, आचार्य रुद्रट भामह जैसे विद्वानों ने कहा कि संस्कृत बिगड़ी तो पाली बनी, पाली बिगड़ी तो प्राकृत, प्राकृत के बिगड़ने से अपभ्रंश और अपभ्रंश के बिगड़ने से अवहट्ट। इसीलिए अपभ्रंश को तृतीय प्राकृत कहा गया और अवहट्ट को परवर्ती अपभ्रंश। लेकिन एक बात समझने लायक है, पतंजलि या पाणिनि जैसे विद्वानों ने कहा कि संस्कृत के शुद्ध शब्द जन सामान्य में बिगड़े, अशुद्ध हुए, असाधु हुए, इसी से अपभ्रंश की उत्पत्ति हुई। और हेमचंद्र ने अपनी रचना देसी नाम माला में इस बात की चर्चा की कि अपभ्रंश के बिगड़े क्षेत्रीय रूपों से जो शब्द उत्पन्न हुए या जिस तरह की भाषा आई वही अवहट्ट कहलाई। इसीलिए विद्यापति, मैथिल कोकिल विद्यापति जैसे रचनाकारों ने या हेमचंद्र जैसे रचनाकारों ने या चंद बरदाई आदि ने भी माना कि अवहट्ट कुछ और नहीं, क्षेत्रीय या देसी भाषाएं हैं। विद्यापति कहते भी हैं, देसिल बैना सब जन मीठा, तन तैसन जम पयो अवहट्टा। अब चूंकि ये 10 नंबर का प्रश्न है, आप इसमें बहुत कुछ लिख नहीं पाएंगे, इसलिए भूमिका में अगर आप इतनी बातों की भी चर्चा कर दें तो काफी है। और फिर तुलनात्मक रूप से आप ये बताना शुरू करें, क्या बताना शुरू करें कि अपभ्रंश की क्या विशेषताएं रही हैं। तो दोनों में आप देखेंगे स्वरागम, स्वरयोग, नाम सुना है इनका? अब अगर नहीं सुना है तो इसके लिए तो आपको रेगुलर क्लास करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ इतने कम समय में मैं पूरे विस्तार से नहीं बता सकता कि संस्कृत के शब्द में अर्ध व्यंजन में स्वर आ जाए तो उसे स्वरागम या स्वरयोग कहते हैं। ऐसे ही स्वर विपर्यय, संस्कृत शब्दों की दो ध्वनियां या दो स्वर आपस में बिखर जाएं, जैसे हम लोग आम बोलचाल में लखनऊ को नखलऊ बोलते हैं ना, कहीं कहीं आप देखिएगा मतलब को मतबल भी बोलते हैं। तो ये सब विशेषताएं, क्षतिपूर्ति, दीर्घीकरण। ऐसे ही आगे बढ़ें तो अल्पप्राण का महाप्राणीकरण, अघोष का घोषीकरण, महाप्राण का ह परिवर्तन, उपधा या उपांत्य स्वर, ऐसी विशेषताएं अपभ्रंश में देखी गईं। अवहट में भी इन्हीं विशेषताओं का प्रयोग देखा गया। ये समताएं, लेकिन थोड़ी विषमता बता दें। अब इनके उदाहरण भी आपको देने होंगे कि स्वरागम क्या होता है। तो धर्म से धर्म, स्वर का आगमन, जैसे अवहट में वर्ष से बरस, करेक्ट है दोस्तों। समता दर्शाने के बाद आप कुछ विषमताओं को भी दर्शाएं कि अपभ्रंश में चूंकि दस नंबर का प्रश्न है, समय भी कम है आपके पास, स्थान भी कम है, अपभ्रंश में उत्क्षिप्त ध्वनि ड़ का प्रयोग नहीं देखा गया। अवहट में उत्क्षिप्त ध्वनियां, अब क्यों इन्हें उत्क्षिप्त कहते हैं ये भी रेगुलर क्लास से जुड़कर समझने लायक बात है, इनका आंशिक प्रयोग हुआ। ऐसे ही अपभ्रंश में पंचमाक्षर, पांचवा अक्षर क ख ग घ अंग, अंग पांचवा अक्षर है, ञ ण न म। अपभ्रंश में पंचमाक्षर अंग और ञ के प्रयोग नहीं देखे गए, जबकि अवहट में इनके प्रयोग देखे गए। दोस्तों तुलनात्मक चर्चा का अर्थ क्या समताएं हैं, क्या विषमताएं हैं। तो ऐसे में आपको बताना पड़ेगा कि अपभ्रंश की संज्ञा में बहुवचन के रूप कैसे देखे गए, न प्रत्यय से। अवहट में संज्ञा में बहुवचन के रूप न प्रत्यय से देखे गए। फिर बताएं कि भूतकाल की क्रिया अपभ्रंश में कैसी देखी गई, भविष्यत काल की क्रिया कैसी देखी गई। जब पढ़िएगा अवहट में भूतकाल की क्रिया अल प्रत्यय से, भविष्यत काल की क्रिया ब प्रत्यय से, तो इन चीजों को आप बताएं। विशेषण के रूप कैसे देखे गए, तो अपभ्रंश अवहट दोनों में विकारी विशेषण देखे गए। विकारी विशेषण क्या होता है? स्त्रीलिंग यानी लिंग के आधार पर, वचन के आधार पर जो संज्ञाएं बदल जाएं या जो विशेषण बदल जाएं उन्हें ही हम विकारी कहते हैं। कैसे? अब जैसे मान लीजिए लड़का तो अच्छा है, लड़की अच्छी है, लड़के अच्छे हैं, तो दोनों में विकारी विशेषण देखे गए।
आपको लगता है थोड़ा और भी लिख सकते हैं तो यहाँ परसर्गों के प्रयोग देखे गए, यहाँ परसर्गों के अधिक प्रयोग देखे गए। परसर्ग कहते हैं विभक्ति के पश्चात जो कारकीय चिन्ह बने। संस्कृत में विभक्ति थी, बाद की भाषाओं में कारकीय चिन्ह। तो पहला प्रश्न अपभ्रंश अवहट्ट पर आप इस तरीके से चर्चा करें तो आपका एक अंक भी नहीं कटेगा। कुल दस अंक में मान के चलिए कि आपको सात से आठ अंक तक भी मिल सकते हैं। ऐसे सामान्य रूप में ढंग से लिख दीजिएगा तो छः प्लस अंक मिलेंगे, सिक्सटी परसेंट तक अंक लाएंगे आप। दूसरा प्रश्न है खड़ी बोली की व्याकरणिक विशेषताएं, ये भी टिप्पणी का प्रश्न है। अब दोस्तों पूछा हुआ है कि खड़ी बोली हिंदी की क्या व्याकरणिक विशेषताएं हैं। ये बी टिप्पणी है पहले ही प्रश्न का, पहला ही प्रश्न है। खड़ी बोली की व्याकरणिक विशेषताएं याद रखिएगा, जब हम किसी भाषा या बोली की विशेषता लिखते हैं तो उसके तीन पार्ट होते हैं। पहला ध्वनिगत विशेषताएं, दूसरा पार्ट व्याकरणगत विशेषताएं और तीसरा पार्ट शब्दकोशीय या शब्दगत विशेषताएं। खड़ी बोली की जब व्याकरणिक विशेषता आप लिखें तो इसमें कुछ ध्वनिगत विशेषता को भी जोड़ें और उससे पहले भूमिका को भी तैयार करें। कैसे भूमिका बनाते हैं भाषा विज्ञान में? तो आपने भाषा उपभाषा को पढ़ रखा होगा कि हिंदी भाषा की कई उपभाषाएं हैं, जिनमें पांच महत्वपूर्ण उपभाषाएं हैं: पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, बिहारी हिंदी, राजस्थानी हिंदी, पहाड़ी हिंदी। दोस्तों ये जो खड़ी बोली है वो पश्चिमी हिंदी उपभाषा की बोली है। तो जब भूमिका बनाए, इंट्रो पार्ट लिखें, पहला पैराग्राफ, तो आप लिखें कि खड़ी बोली पूर्वी हिंदी, माफी चाहता हूं, पश्चिमी हिंदी की महत्वपूर्ण बोली है और इसका जन्म किससे हुआ? तो अपभ्रंश से हुआ। किस अपभ्रंश से हुआ? तो इसका जन्म शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ। दोस्तों अब कुछ और चीजें बताने लायक हैं, इसकी विशेषता पूछी गई है तो इतनी भूमिका बता करके, या आप चाहें तो ये भी बता सकते हैं कि खड़ी बोली जो है वही आगे चल करके खड़ी बोली हिंदी कहलाई, क्योंकि खड़ी बोली में जो खड़ी पाइयों की अधिकता है या जो आकार बहुलता है या जो खड़ापन और खरापन है वही हिंदी में इस्तेमाल किया गया। खड़ी बोली का ही व्याकरण आज की हिंदी में।
लेकिन कुल मिला के इसका जन्म शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ, पश्चिमी हिंदी की बोली है। और जब विशेषता लिखिए तो चूंकि टिप्पणी का प्रश्न है तो आप लिख सकते हैं खड़ी बोली आकार बहुल है। क्यों आकार बहुल है? क्योंकि खड़ी बोली के अंत में आकार या पाइयों की अधिकता देखी गई। जैसे मैं आया, मैं गया, हम लोग ब्रज बोलते हैं तो कहते हैं आयो गयो, तो खड़ी बोली में आकार बहुलता है। दूसरी विशेषता बताएं कि खड़ी बोली स्वरांत है। खड़ी बोली में एक तो स्वरयोग का खूब प्रयोग देखा गया, ऊपर से स्वरांत है। अंग्रेजी शब्दों का भी खड़ी बोली क्षेत्र, आप आ जाइए पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश से सटे इलाके दिल्ली में, तो लोग पार्क नहीं बोलते हैं, पार्क। राजेंद्र नहीं, ओ भाई राजेंद्र। जैसे किसी का नाम अमित है तो उच्चारण देखिएगा, ओ अमित, यानी स्वर का अंत में उच्चारण मिलेगा, इसीलिए स्वरांत है। करेक्ट है। फिर बताएं कि खड़ी बोली में अकारण द्वित्व अधिक देखे गए। द्वित्व कहते हैं एक ही ध्वनि दो बार है। अब ये तो रेगुलर क्लास की बात है कि सीखेंगे वहां आकर के। जैसे जाग नहीं जग जा, भाग नहीं वो भाई भगले, है ना। खड़ी बोली में दीर्घ स्वर आरंभ में ह्रस्व में बदल जाता है। जैसे यहां देखिए, जाग नहीं जग, आ की जगह अ। यही वजह है कि औरत नहीं, खड़ी बोली क्षेत्र में इसका उच्चारण औरत, पैर नहीं पेर में, समझिए, बैठा नहीं बैठा है। खड़ी बोली की एक बड़ी विशेषता है कि मूर्धन्य ध्वनियों का अधिक प्रयोग देखा गया। मूर्धन्य ध्वनियां क्या है? ट ठ ड ढ ण। इसीलिए खड़ी बोली क्षेत्र में जहां न ध्वनि आती उसका ण प्रयोग करते हैं। जाना नहीं जाना। अभी नवरात्रि का शुभ अवसर चल रहा है। खड़ी बोली क्षेत्र में देखिएगा, माता रानी की जगह माता रानी शब्द का प्रयोग, न का ण, मूर्धन्य ध्वनि ट ढ ड ट ठ ड ढ ण का प्रयोग। अन्य क्षेत्र के लोग सांड कहते हैं, खड़ी बोली क्षेत्र के लोग सांड। अन्य क्षेत्र के लोग कहते हैं पढ़ लीजिए बढ़ लीजिए, खड़ी बोली क्षेत्र के लोग कहते हैं पढ़ लो बढ़ लो, हम्म, पहाड़ है दहाड़ है। तो खड़ी बोली में मूर्धन्य ध्वनियों का अधिक प्रयोग देखा गया। दोस्तों खड़ी बोली में संज्ञा के सिर्फ सामान्य रूप देखे गए। जैसे आप लोग अवधि वगैरह की विशेषता लिखिएगा तो संज्ञा के तीन रूप देखे गए, है ना, कुत्ता कुतवा कुतौना, सामान्य दीर्घ दीर्घ दीर्घतर, मास्टर मास्टरवा मास्टरौना। लेकिन खड़ी बोली में संज्ञा के सामान्य रूप देखे गए।
खड़ी बोली में जो सर्वनाम है वो भी ज्यादातर आकार बहुल है। मेरा, तेरा, हमारा, तुम्हारा। खड़ी बोली के जो विशेषण देखे गए वो पूरी तरह विकारी देखे गए। खड़ी बोली में कर्ता के लिए ने परसर्ग का प्रयोग देखा गया। अमीर खुसरो भी खड़ी बोली का प्रयोग कर रहे थे आरंभिक तौर पर। अमीर खुसरो का पद पढ़िए, एक नार ने अचरज किया, सांप मार पिंजरे में दिया। खड़ी बोली की एक और बड़ी विशेषता है कि शब्द के अंत में जो ईश्वर है वो अ में बदल जाता है। ध्यान से सुनिएगा, बड़ा रोचक मजेदार है। कैसे? नारी की जगह नार, ईश्वर चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो। इसीलिए लाठी नहीं, खड़ी बोली में लठ। इसीलिए मती नहीं, मत। लोग कहते यार मारी तो मत मारी गई थी, इसीलिए गति नहीं, गत। खड़ी बोली की क्रियाएं जो हैं वर्तमान काल में है या त प्रत्यय से, भूतकाल में या यो प्रत्यय से, जनरली या प्रत्यय से। जैसे कबीर के पदों में खड़ी बोली का स्वरूप, ये प्रश्न आता है तो कबीर कहते हैं नैना निर्झर लाइया, भूतकाल। रहट बहे निसधाम, वर्तमान काल। पपिहा ज्यों पीऊ पीऊ करे कबरे मिलहुंगे राम, गागेगी। तो खड़ी बोली में भविष्यत काल की क्रिया गागेगी प्रत्यय, भूतकाल की क्रिया या प्रत्यय से, वर्तमान काल की क्रिया है सय प्रत्यय से। हम लोग बोलते भी हैं कि करे से, कहाँ जाए से, क्या कहता है, कहाँ जा रहा है, प्रयोग करते हैं। ये प्रश्न है आपके टिप्पणी का ब, या कह सकते हैं टिप्पणी या पहले प्रश्न का दूसरा छोटा प्रश्न। देखिए, पहला था अपभ्रंश अवहट्ट पर तुलनात्मक, दूसरा प्रश्न था खड़ी बोली हिंदी की व्याकरणिक विशेषताएं। ऐसे ही हिंदी की तत्समनिष्ठ मानकीकरण, ये तीसरा, यानी प्रश्न के अकॉर्डिंग हम लोग देखें तो ये सी है, ए बी सी। अब ये इतना सिंपल है कि सबसे पहले तो आप बताएं कि मानकीकरण क्या है। मानकीकरण का अर्थ है किसी भी भाषा में अनेक रूपता की जगह एक रूपता। पहले भूमिका बना लीजिए, अनेक रूपता की जगह एक रूपता और विविधता की जगह सर्वमान्यता।
क्या इसका मतलब होता है? थोड़ा एक लाइन में समझ लीजिए। किसी भी भाषा के कई तत्व होते हैं, उसमें ध्वनि, शब्द, उच्चारण, व्याकरण, वर्तनी, लिपि, भाषा इन सभी रूपों में उद्घाटित होती है। बात करें हिंदी भाषा की तो देखिए लिपि हम कई तरीके से लिखते हैं, कोई शिरोरेखा लगाता है, कोई नहीं लगाता है, कोई एक वर्ण का एक रूप इस्तेमाल करता है, कोई दूसरा इस्तेमाल करता है, कोई बिंदी लगाता है, कोई पंचमाक्षर लगाता है। समझिए कैसे, जैसे कोई चंदन ऐसे लिखता है तो कोई बिंदी लगा के भी चंदन लिखता है, है या ना। जैसे देखिए कोई झगड़ा ऐसे लिखता है तो कोई झगड़ा ऐसे भी लिखता है। क्षमा चाहते हैं, जगह की यहाँ कमी दिख रही थी। कोई झगड़ा ऐसे लिखता है तो कोई झगड़ा ऐसे। लिपि में विविधता है, अनेक रूपता है। ऐसे हिंदी के शब्दों में भी विविधता है। कोई कहता है मेरे पैर में, कोई कहता है मेरे गोड़ में, कोई कहता है मेरे पाँव में, कोई कहता है मेरे लात में, कोई इसे मस्तक कहता है, कोई इसे माथा कहता है, कोई इसे सिर कहता है, कोई इसे कपार कहता है, कोई इसे हेड कहता है। इसका अर्थ है हिंदी भाषा में अनेक रूपता है। और मानकीकरण क्या है? अनेक रूपता की जगह एक रूपता, विविधता की जगह सर्वमान्यता। तत्समनिष्ठ शब्दों का प्रश्न क्या पूछा है? तत्समनिष्ठ मानकीकरण, जरा समझिए। मानकीकरण का अर्थ है पारिभाषिक शब्दों को अपनाना, तत्सम शब्दों को। और पारिभाषिक शब्दों का अर्थ होता है पारिभाषिक शब्दावली आयोग या पारिभाषिक शब्दावली जो है वो वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली आयोग के माध्यम से विकसित हुआ, गढ़ा गया। हिंदी भाषा में आज तत्सम शब्दों को मानक बनाने की कोशिश की जा रही है क्या? बिल्कुल की जा रही है। कैसे? कार्यालयीय प्रयोग की भाषा के रूप में या पत्र व्यवहार की भाषा के रूप में या राजकाज या प्रशासनिक प्रयोजन की भाषा के रूप में। जितने भी कार्यालयीय पत्र व्यवहार हैं, शासनादेश हो, गवर्नमेंट ऑर्डर जिसे कहते हैं, कार्यालयीय आदेश हो, परिपत्र हो, अनुस्मारक हो, अधिसूचना हो, संकल्प पत्र हो, अक्सर उत्तर प्रदेश, बिहार, एमपी की परीक्षाओं में ये टॉपिक आपसे पूछा जाता है। पत्र प्रारूप या कार्यालयीय पत्र व्यवहार के अलग-अलग रूप। तो कार्यालयीय प्रयोजन की भाषा में पारिभाषिक शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है। ये पारिभाषिक शब्द ज्यादातर तत्समनिष्ठ हैं।
इसलिए आप कहीं भी देखिए, आप बैंक चले जाएं, आप रेलवे चले जाएं, आप अन्य सरकारी संस्थाओं में, प्रतिष्ठानों में चले जाएं, सार्वजनिक क्षेत्रों की इकाइयों में चले जाएं, वहाँ जितने भी शब्द प्रयोग किए जा रहे हैं लगभग तत्समनिष्ठ हैं। इसलिए एक बात और जो भाषा विज्ञान में आप पढ़ते हैं कि कोई भाषा अचानक ना तो जन्म लेती है ना अचानक मरती है। संस्कृत के शब्द आज भी हिंदी में जीवित हैं। संस्कृत के कुछ शब्द बिगड़ करके तद्भव हो गए, जैसे हस्त से हाथ, मस्तक से माथा, लेकिन कुछ शब्द हूबहू अपना लिए गए, मानक बना लिए गए, अंगीकार कर लिए गए, जैसे विवेक, जैसे बुद्धि, देखिए जैसे यात्रा, संस्कृत के शब्द हैं, जैसे पत्र, जैसे जल, आज भी हम लोग बोलते हैं जलपान, है ना, जो पानी में चलने वाली नौका है जलयान, सोचिए वायुयान। इसलिए संस्कृत के तत्सम शब्द आज पारिभाषिक शब्दों के रूप में अपना लिए गए हैं। बेशक हिंदी पूरी तरह मानक नहीं बन पाई, आज भी इसमें विविधता है, लेकिन जब शब्दों की बारी आई, पारिभाषिक शब्दों को गढ़ने की बारी आई, तो दो ही भाषा में गढ़े गए, एक हिंदी एक अंग्रेजी। हिंदी के पारिभाषिक शब्द संस्कृत के ही तत्सम के ही पारिभाषिक शब्द हैं, उनको मानक बनाए जाने की कोशिश की जा रही है 1960-61 से ही अब तक भी ये प्रयास जारी है। ये वही प्रश्न था, देखिए कितना सिंपल प्रश्न है। मुझे लगता है कि अब आप लोग इस प्रश्न को समझ गए होंगे और खूब अच्छी तरह लिख पाएंगे। टिप्पणी के पहला प्रश्न क्या था? अपभ्रंश अवहट्ट, तुलनात्मक चर्चा। दूसरा, खड़ी बोली हिंदी की व्याकरणिक विशेषताएं। इसमें आपको साफ साफ नहीं दिख रहा होगा, मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, लेकिन मैं बोल बोल के पढ़ रहा हूँ, आप सुन लीजिए। प्रश्न तीसरा जो था, हिंदी का तत्सम संदर्भित मानकीकरण। प्रश्न संख्या जो डी है, राष्ट्रभाषा की अवधारणा और हिंदी। क्या इसका मतलब होता है? हिंदी राजभाषा है, संपर्क भाषा है, किंतु राष्ट्रभाषा नहीं है। अब इसको लिखना क्या है? हिंदी बोलियों का समुदाय है, हिंदी में विविधता है। राष्ट्रभाषा भावनात्मक प्रकरण है, भावनात्मक संकल्पना जो राष्ट्रीय विरासत की भाषा हो, अपने संस्कारों संस्कृति की भाषा, उसे ही राष्ट्रभाषा कहते हैं। हिंदी राजभाषा तो बन गई, आपने पढ़ा होगा संविधान के प्रावधानों में अनुच्छेद 343 से 351 तक के जो प्रकरण हैं, भाग 5, भाग 6, भाग 17 के प्रकरण में अनुच्छेद 343 में इस बात की चर्चा की गई कि स्वतंत्रता मिलने के 15 वर्षों तक या स्वतंत्रता प्राप्ति के 15 वर्षों के पश्चात राष्ट्रपति यदि चाहें तो अंग्रेजी का लोप करके हिंदी को एकमात्र एकल राजभाषा के रूप में स्थापित कर पाएंगे। भारत की राजभाषा हिंदी होगी, उसकी राजलिपि देवनागरी होगी। हालांकि वो 15 वर्ष का सौभाग्य नहीं आया, अब तक अंग्रेजी और हिंदी दोनों राजभाषाएं बनी हुई हैं। हिंदी राजभाषा है लेकिन राष्ट्रभाषा इस अर्थ में नहीं है क्योंकि भावनात्मक प्रयोजन की भाषा होकर, सांस्कृतिक विरासत की भाषा होकर भी पूरे राष्ट्र में हम इसका व्यवहार नहीं कर पाते। हाँ, संपर्क की भाषा है ये, एक दूसरे से बोलचाल साधने के लिए हम चाहे दक्षिण चले जाएं, चाहे उत्तर चले जाएं, चाहे पूरब जाएं, पश्चिम, हिंदी का ही अधिक प्रयोग करते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं हम अपने बच्चों को शिक्षा दीक्षा दिलाने के लिए, अपने कैरियर को बनाने के लिए, अपनी महत्वाकांक्षाओं को साधने के लिए कन्वेंट, सरकारी स्कूलों की जगह अंग्रेजी माध्यम के स्कूल, यहाँ तक कि रेलवे में, एरोप्लेन में या ऐसी जगहों पर या अन्य सार्वजनिक स्थानों पर संभवतः प्रदर्शन प्रियता की वजह से हम अंग्रेजी अधिक बोलते हैं, शो ऑफ करते हैं, दिखावा करते हैं। इसीलिए कहीं ना कहीं भावनात्मक और महत्वाकांक्षा दोनों स्तरों पर हिंदी हमसे कटती गई। इसीलिए एक प्रश्न भी आया कि हिंदी दिवस एक कर्मकांड बन करके रह गया, हम भावनात्मक रूप से उतने नहीं जुड़ पा रहे हैं जितना कि जुड़ना चाहिए। कहीं ना कहीं तुष्टीकरण की नीति, जिस दक्षिण भारत में या दक्षिण भारत के लोगों के द्वारा हिंदी का विकास किया गया, राजभाषा का फॉर्मूला मुंशी और आयंगर के द्वारा लाया गया, गुजरात, बंगाल और अन्य दक्षिण भारतीय अहिंदी भाषी क्षेत्र के लोगों का हिंदी के विकास में योगदान अधिक था। आज अहिंदी भाषी क्षेत्रों में हिंदी की उपेक्षा देखी जा रही है। इसका एकमात्र कारण है कि हिंदी भाषी क्षेत्रों में भी हिंदी की उपेक्षा हो रही है। इसीलिए राष्ट्रभाषा की अवधारणा और हिंदी, जब भी हम इस पर बात करें तो तीनों चीज़ों को समझाएं, राजभाषा, संपर्क भाषा और राष्ट्रभाषा का क्या अंतर है, राष्ट्रभाषा वास्तव में क्या हो सकती है। हिंदी राजभाषा संपर्क भाषा तो है किंतु राष्ट्रभाषा नहीं है। तो जब आप डी को लिखें तो इस रूप में लिखें, देखिए कितना सिंपल है दोस्तों। ये प्रश्न संख्या एक टिप्पणी का जो डी है वो भी कितना सिंपल है कि हिंदी और राष्ट्रभाषा की संकल्पना।
अब जो टिप्पणी का पांचवा मुद्दा है ई, वो बहुत इंटरेस्टिंग है। आल्हा गायन की भाषा, ध्यान से सुनिएगा। मैं जानबूझ करके इसका फॉर्मेट बनवाना चाहता हूं, पूरा लिखवाना चाहता हूं। क्या आपको मालूम है कि रासो रचनाओं में जगनीक ने परमाल रासो की रचना की? जगनीक कवि के द्वारा महोबा के शासक परमार्दी देव या परमाल के राजकवि थे जगनीक। क्या आपको ये मालूम है कि परमाल रासो उपलब्ध नहीं है? अंग्रेजी शासन के दौरान फर्रुखाबाद, ध्यान से सुनिएगा, फर्रुखाबाद के कलेक्टर चार्ल्स इलियट, अगर नाम आपने सुन रखा हो, परमाल रासो के कुछ पदों को, कुछ छंदों को एकत्रित करके इसे आल्हा खंड नाम दिया था। यानी अंग्रेजी शासन के दौरान परमाल रासो का नाम आल्हा खंड पड़ा। अब एक दूसरी बात है कि परमाल रासो रचना में राजा परमाल के दो कुशल सेना नायक थे, सेनापति आल्हा और उदल। दस दस रुपया के नौकर हैं, नाहक डरिहो मूड़ कटाई। आल्हा और उदल की वीरता को कृषि, मौसम, भारतीय संस्कृति से जोड़ करके गायन की परंपरा चली। आल्हा गायन को लोक गायन शैली में रखा गया, लेकिन प्रश्न पूछा गया कि इसकी भाषा क्या है। ध्यान से सुनिएगा, जब हम रासो रचनाओं की बात करते हैं तो रासो रचनाओं में अपभ्रंश का भी प्रयोग है, अवहट का भी प्रयोग है, और रासो रचनाओं में ज्यादातर राजस्थानी अपभ्रंश खड़ी बोली का भी प्रयोग है। इतना ही नहीं, जब हम रासो रचनाओं की बात करते हैं तो उनमें डिंगल और पिंगल शैली का भी प्रयोग है। डिंगल वीरता चित्रण की शैली है और पिंगल जो है वो श्रृंगार चित्रण की शैली है। डिंगल में मूर्धन्य ध्वनियों और खड़ी बोली का प्रयोग है, पिंगल में कोमल ध्वनियों और ब्रज भाषा का प्रयोग है। यानी आप लिख सकते हैं कि आल्हा गायन की जो भाषा है वो मिश्रित है। किस प्रकार मिश्रित है? इसमें अपभ्रंश भी है, इसमें अवहट भी है, इसमें राजस्थानी अपभ्रंश का भी प्रयोग है, और चूंकि महोबा वगैरह की अब हम लोग बात करते हैं तो इसमें बुंदेली का भी प्रयोग है, ब्रज भाषा का भी प्रयोग है, डिंगल और पिंगल शैली का भी प्रयोग।
ये पूछा था, आपके व्यवहार पर पूछा था कि आप आदिकाल को कितना पढ़े। इतना ही नहीं, आप कह सकते हैं कि कथानक रूढ़ियों से जुड़ी हुई हैं रासो रचनाएं, मानव पात्र के साथ मानवेतर पात्र भी हैं। इसलिए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं कि ये जो रासो रचनाएं हैं वो ऐतिहासिक भी हैं और काल्पनिक भी हैं। और यही वजह है कि उन्होंने लिखा था खास करके चंद बरदाई की रचना पृथ्वीराज रासो पर की अर्ध प्रामाणिक है। तो ये इसकी भाषा रही और ये आपके प्रश्न रहे टिप्पणी के तौर पर पांचों प्रश्न। जानबूझ करके मैंने थोड़ा समय आपका ज्यादा लिया टिप्पणी में कि आप एक एक चीज को सीख सकें। अब आइए दोस्तों बात करें प्रश्न संख्या दो पर।